आज दोस्तों हम बनाएंगे प्रोटीन, विटामिन, कैल्शियम, आयरन से भरपूर immunity booster recipe. यदि आपको काम करते करते थकान हो जाती है या आपकी हड्डियों में दर्द रहता है, पैरों में दर्द रहता है या थकान महसूस रहती है, थोड़ा सा काम करने के बाद आप थक चुके होते हैं, या फिर सिर में दर्द रहता है, बिना एसिडिटी के सिर में दर्द रहता है, या फिर पढ़ाई करने वाले बच्चों का मन नहीं लगता पढ़ाई में, या फिर पढ़ाई में कमज़ोर हैं, अनेक तरह की समस्याओं को मिटाने के लिए दोस्तों आज हम आपके लिए इम्यूनिटी बूस्टर एक रेसिपी लेकर आए हैं। इसका यदि आप सेवन करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी तेज होगी और यदि इम्यूनिटी तेज होगी तो आप थकोगे नहीं, बार-बार बीमार नहीं पड़ोगे और दिमाग भी आपका तेज रहेगा। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों ये जो रेसिपी हम आज बना रहे हैं ये आप गर्मी में भी बना सकते हैं और सर्दी में भी बना सकते हैं। तो दोनों को बनाने का तरीका अलग है। अभी गर्मियाँ आ चुकी हैं तो हम गर्मी के हिसाब से ये रेसिपी बना रहे हैं। तो देखिए कैसे बनानी है ये रेसिपी। दोस्तों रेसिपी बनाने के लिए, immunity booster recipe बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर एक सूखा नारियल इस तरीके का, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ऐसा होना चाहिए। और जो ये नारियल होना चाहिए बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, ये नहीं है कि गंदा हो। बीच में से काट के देख लें आप, यदि साफ है तभी आपने इसका यूज करना है और यदि ये खराब है या काफी दिनों का है तब आपने इसका प्रयोग नहीं करना है। देखिए इस तरह का आपका सूखा नारियल होना चाहिए, ऐसा ही हम प्रयोग करने वाले हैं। दोस्तों अब आपने इसको काटना है छोटे-छोटे पीसीज में। जो ये सूखा नारियल होता है हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होता है, इम्यूनिटी को ये मजबूत बनाता है, याददाश्त इसके खाने से तेज होती है, पाचन तंत्र को मजबूत बनाकर रखता है। जिन लोगों का पाचन तंत्र कमजोर होता है, खाया पिया अच्छे से नहीं पचता, वो इसका सेवन कर सकते हैं। हड्डियों को भी ये मजबूत बनाने का काम करता है। जिन लोगों की हड्डियां कमजोर होती हैं, हड्डियों में दर्द रहता है, गठिया है, तो वो इसका सेवन जरूर करें। इससे आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, खून की कमी दूर होगी, क्योंकि ये आयरन का अच्छा स्रोत है। कोलेस्ट्रॉल जिन लोगों का कंट्रोल में नहीं रहता वो भी इसका सेवन कर सकते हैं दोस्तों। और जिन लोगों का वजन नहीं बढ़ता, कमजोर से होते हैं, वो अपना वजन बढ़ा सकते हैं इसको खाने से, और रोग प्रतिरोधक क्षमता इससे मजबूत होती है। बार-बार आप बीमार नहीं पड़ोगे यदि आप डेली रूटीन में इसका सेवन करते हैं। तो इस तरीके से हमने नारियल काट लेना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। बस ऐसे ही आपने सूखा नारियल काट लेना है। चाकू की मदद से काट लें या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। मैंने इसको काट लिया है, देखिए सारा कट चुका है हमारा सूखा नारियल। अब आपने चलना है गैस पर। गैस पर रख दे कोई कढ़ाई या फिर पैन रख दे। पैन में डालना है दोस्तों आपने सूखा कटा हुआ नारियल और गैस को आपने सिम रखना है। सिम गैस पर आपने दो से तीन मिनट इसको ड्राई रोस्ट करना है। रोस्ट करके दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया हो जाएगा और काफ़ी दिन तक ये चल सकता है। ड्राई रोस्ट ही करेंगे। इसमें दोस्तों काफ़ी मात्रा में ऑयल होता है, हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको रोस्ट करना है। ये रोस्ट कब होगा, कब आपको पता चलेगा कि ये रोस्ट हो चुका। देखिए इस तरह से मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, ये इजीली टूट जाएगा। जब ये ऐसे टूट जाए तो समझे हमारा ये रोस्ट हो चुका है। बस कलर हम इसका ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे। तो इस तरीके से ये रोस्ट हो चुका है। इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब वापस से लेते हैं यही पैन, इसको साफ कर लें, कपड़े से साफ कर लें इसको, और इसमें डाल लेते हैं हम, ये मैंने 50 ग्राम अखरोट की गिरी ली है। आप चाहे तो तोड़कर अखरोट जैसे आधे आधे पीस होते हैं वो भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी है, जैसा मर्जी अखरोट ले सकते हैं। इसको डाल लेते हैं पैन में। गैस आपने सिम ही करके रखनी है। इनको ड्राई रोस्ट करेंगे। साथ में लेंगे दोस्तों 50 ग्राम ही badam. badam आप मामरा लेंगे तो बढ़िया रहेगा, या फिर जो भी आपके पास अवेलेबल है वो ले सकते हैं। इनको हमने ड्राई रोस्ट करना है। दोस्तों जो badam है और अखरोट बहुत ही बढ़िया होते हैं हमारी हेल्थ के लिए। वैसे भी कहा जाता है हमें एक दो badam हर रोज खाने चाहिए। गर्मियों में दोस्तों आप इसको भिगोकर खा सकते हैं और सर्दियों में आप इसका सेवन ऐसे ही कर सकते हैं। जो अखरोट होता है हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, दांतों को भी ये मजबूत बनाकर रखता है, हमारे हार्ट की ये बहुत ही अच्छी देखभाल करता है। मस्तिष्क की जो नसें होती हैं वो काफ़ी अच्छे से काम करती हैं यदि आप अखरोट का सेवन करते हैं। नींद अच्छी आती है इसके सेवन से और इम्यूनिटी को तो ये मजबूत बनाकर रखता ही है। कब्ज को ये सही करता है, पेट हमारा सही रहता है यदि हम अखरोट का सेवन करते हैं। और दोस्तों यदि आपको तनाव की समस्या है और तनाव से छुटकारा पाना चाहते हैं तो हर रोज आप एक अखरोट खाएं, आपका तनाव दूर हो जाएगा। जो अखरोट होता है इसमें vitamin B six, tryptophan, protein, folic acid जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो बेहतर नींद लाने के लिए और तनाव से छुटकारा पाने के लिए आप अखरोट का सेवन जरूर करें। दूसरी तरफ जो badam होते हैं ये इम्यूनिटी का स्रोत है, यानी इम्यूनिटी को ये बूस्ट बनाने में हमारी काफी हेल्प करता है। ये जो badam है ये न्यूट्रिएंट से भरपूर होते हैं, शरीर को बहुत ही अच्छी मात्रा में एनर्जी मिलती है यदि आप badam का सेवन हर रोज करते हैं। इसमें प्रोटीन पाया जाता है, आयरन भी काफी अच्छी मात्रा में होता है। तो खून जिन लोगों में कम है वो इसका सेवन कर सकते हैं। दिमाग को ये तेज बनाता है। जो बच्चे पढ़ाई में कमजोर होते हैं वो इसका सेवन जरूर करें। और यदि आपके सिर में दर्द रहता है या पढ़ाई करने का मन नहीं करता या थका थका सा फील करते हैं वो इसका सेवन जरूर करें। बच्चे हों या बड़े, सब लोग इसका सेवन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी है आज की immunity booster recipe. तो इस तरीके से आपने ये रोस्ट कर लेना है। दो से तीन मिनट लग जाएंगे इसको रोस्ट करने में। तो देखिए इस तरह से हमारे badam और अखरोट रोस्ट हो चुके हैं। इनको अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। वापस से लेते हैं यही पैन और इसमें डाल लेते हैं आधा चम्मच सौंफ। आप एक चम्मच भी ले सकते हैं यदि सौंफ को पसंद करते हैं। वैसे भी सौंफ हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है, पेट के लिए काफ़ी अच्छी होती है सौंफ, शरीर में ठंडक ताजगी देती है। गर्मियों में आपको इसका सेवन ज़रूर करना है। मैं यहाँ पर आधा चम्मच सौंफ ले रही हूँ क्योंकि बच्चे आनाकानी करते हैं सौंफ को खाते वक्त, तो इसलिए मैं आधा चम्मच ले रही हूँ, आप एक चम्मच भी ले सकते हैं। साथ में लेंगे दोस्तों यहाँ पर एक चम्मच पॉपी सीड यानी कि खसखस। गैस आपने बंद कर देनी है क्योंकि पैन हमारा गर्म है अभी, और इसी गर्म पैन पर आपने इसको रोस्ट करना है। गैस जलाकर नहीं, गैस बंद करके, गर्म है अभी पैन, अच्छे से ये रोस्ट हो जाएँगे। तो देखिए एक से दो मिनट में ये रोस्ट हो चुकी है। इसको निकाल लेते हैं बादाम और अखरोट के साथ। तो ये मैंने निकाल लिया है। अब करते हैं अपना अगला काम। दोस्तों अब आपने लेना है एक मिक्सी जार। मिक्सी जार में दोस्तों आपने डालना है सूखा नारियल जो हमने रोस्ट करके रखा था वो डाल लेते हैं। सारा का सारा आपने डालना है और इसका पाउडर सा बना लेना है। बारीक पाउडर आपने तैयार करना है। देखिए कुछ इस तरीके से हमारा पाउडर बन चुका है और इसको निकाल लेते हैं एक बाउल में। जब आप इसका पाउडर बनाए ना तो आपने एक बात का ध्यान रखना है, मिक्सी को एकदम से नहीं चलाना है, उसको चलाना है बंद करना है, चलाना है बंद करना है। नहीं तो दोस्तों अगर आप एक साथ चलाते रहेंगे मिक्सी को तो इसका तेल निकल सकता है अंदर ही। तो हमने तेल नहीं निकालना है, खाली इसका पाउडर बनाना है। पाउडर को हमने निकाल लिया है एक बाउल में। देखिए कुछ इस तरीके का पाउडर हमारा हो गया है। अब क्या करेंगे, वापस से लेते हैं वही मिक्सी का जार और इसमें डाल लेते हैं जो हमने रोस्ट किए थे बादाम, अखरोट और पॉपी सीड, वो डाल लेते हैं इसमें। इसमें डालने के बाद दोस्तों आपने डालना है आठ से दस इसमें सफ़ेद मिर्च डालनी है। इसको भूरी मिर्च के नाम से भी जाना जाता है। हमारी आंखों के लिए बहुत ही बढ़िया होती है इस तरह की मिर्च। ये दोस्तों भूरी मिर्च के नाम से आपको इजीली मार्केट से मिल जाएगी या फिर पंसारी की दुकान से आप इसको खरीद सकते हैं। ये हमारी आंखों को काफ़ी तेज बनाकर रखती है, दिल दिमाग के लिए बहुत ही बढ़िया होती है सफ़ेद मिर्च। आप आठ से दस पीस इसके लें और मिक्सी में डाल दें, क्योंकि हमने इसका भी पाउडर बनाना है तो साथ साथ इसका भी पाउडर बन जाएगा। तो इस तरीके से मैंने मिर्ची ले ली है, भूरी वाली मिर्च। भूरी मिर्च के बाद दोस्तों इसमें डालेंगे काली मिर्च। काली मिर्च भी पाँच से छः पीस हैं, ये भी आप इसमें डाल लीजिए। ये भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है, पाचन को दुरुस्त रखती है काली मिर्च, दिल दिमाग के लिए काफ़ी बेहतर होती है, तो ये भी डाल दी है। और साथ में डालेंगे इसमें तीन से चार साबुत इलायची, छोटे वाली इलायची जो होती है वो डाल लेते हैं, या फिर आप पाउडर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने ली है यहाँ पर पाँच इलायची। इस तरीके से इलायची हमारी गले के लिए बहुत बढ़िया होती है। जिन लोगों का गला ठीक नहीं रहता इसका सेवन कर सकते हैं। मुंह से दुर्गंध आती है जिन लोगों के, वो इसका यूज़ कर सकते हैं। कुल मिलाकर इलायची भी हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी बढ़िया होती है, इम्यूनिटी सिस्टम भी इससे सुधरता है। तो इस तरीके से मैंने ये सारी चीज़ें डाल दी हैं और इसका भी हम पाउडर तैयार कर लेते हैं। देखिए पाउडर हमारा तैयार हो चुका है। इस तरीके से आपने इस पाउडर को डाल लेना है जो सूखा नारियल का पाउडर हमने बनाया था उसमें। और साथ में हम लेंगे दोस्तों इसको मीठा करने के लिए, पहले आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और बाद में हम लेंगे यहाँ पर मिश्री। मिश्री आप धागे वाली मिश्री भी ले सकते हैं या फिर मेरे पास ये मिश्री का कूजा था, ये मिश्री के कूजे के नाम से आपको मिल जाएगा पंसारी की दुकान से, तो आप ले सकते हैं, या फिर धागे वाली मिश्री ले सकते हैं, या फिर खांड भी आप यूज़ कर सकते हैं। जो मिश्री होती है ठंडक हमारे शरीर को पहुंचाती है, इसलिए मैं मिश्री ले रही हूँ। मैं देखिए इस तरह से ले रही हूँ, आप चाहे तो धागे वाली मिश्री का डल्ला ले या फिर इस तरह से मिश्री का कूजा लें। तो इसको तोड़ कर लेंगे, नहीं तो हमारी जो मिक्सी है वो टूट जाएगी। इसके छोटे छोटे पीस बना लें, फिर आपने इसका पाउडर सा तैयार करना है। देखिए पाउडर हमारा कुछ इस तरह से हो गया है इसका। ये भी हम डाल लेते हैं इसी पाउडर में जो हमने badam वगैरह का बनाया था, और इसको अच्छे से कर देते हैं मिक्स। अब इसमें एक खास चीज़ डालेंगे जो आपकी इम्यूनिटी को बहुत ही बढ़िया बेहतर बनाकर रखेगी। ये है दोस्तों देसी घी। देसी घी वैसे तो दोस्तों आप आधा कप भी डाल सकते हैं इसमें, लेकिन मैं यहाँ चार से पाँच चम्मच डालूंगी। गाय का देसी घी है ये, और इसी का आपने यूज़ करना है। डालडा वगैरह नहीं डालना है, ना ही दूसरा घी डालना है, ओनली गाय का घी डालना है। गाय का घी जो होता है हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होता है, दिल दिमाग के लिए काफ़ी अच्छा होता है, और जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उनको भी ये काफ़ी शूट करता है। तो इस तरीके से आपने गाय का घी लेना है। चार से पाँच चम्मच मैं ले रही हूँ और इसको कर देते हैं अच्छे से मिक्स। आप हाथ से इसको मिला लीजिए ताकि ये सारी जगह अच्छे से मिल जाए। दोस्तों ये हो गया हमारा इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर तैयार। इसका सेवन आपने करना है और आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। दोस्तों हो सके तो आप इसके लड्डू बना लें इस तरीके से, या फिर लड्डू नहीं बनाने हैं तो इसको एयर टाइट जार में भरकर रख सकते हैं। आपका ये महीना आराम से चल जाएगा। एक बंदे के लिए है ये, एक महीना आराम से चल जाएगा। अब मैं आपको इसको लेने का तरीका बताती हूँ कैसे आपने इसको लेना है। आपने सुबह जैसे सुबह उठते हैं, फ्रेश वगैरह होकर पानी पीकर उसके बाद आप दूध लें एक गिलास, और उस दूध में आपने इसका एक चम्मच डालना है। जैसे कि आप पंद्रह साल से कम हैं अगर, तो आपने एक चम्मच का यूज़ करना है। दूध में मिला सकते हैं या फिर इसको खाकर दूध पी सकते हैं। और यदि पंद्रह साल से ऊपर की उम्र के ले रहे हैं इसको, तो आप दो चम्मच का यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आपने यूज़ करना है। और अगर आप इसका यूज़ करते हैं ना दोस्तों, दो से तीन दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। आपकी जो थकान रहती थी, सुस्ती छाई रहती थी, वो आपकी कैसे दूर होने लगेगी और आप में ताकत का भंडार आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने ये इम्यूनिटी बूस्टर रेसिपी बना लेनी है और इसका सेवन करना है। बार बार बीमार नहीं पड़ोगे यदि आप इस तरह से बनाकर रखते हैं रेसिपी और इसका सेवन करते हैं। तो देखिए मैंने ये भर कर भी रख लिया है। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसका सेवन करना है और इससे फ़ायदा उठाना है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी रेसिपी, आज की हमारी होम रेमेडी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही एक और रेमेडी के साथ, रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।